हमारे घरों में जो underground tank होता है उस टैंक से पानी को overhead tank में फिल करने के लिए नॉर्मली हम हाफ एचपी का motor इस्तेमाल करते हैं। अब जो भी हमारा हाफ एचपी का motor होता है उस motor को यदि हमें चालू करना है तो हम क्या करते हैं, जो motor का केबल है उस केबल को सॉकेट के साथ कनेक्ट कर देते हैं और स्विच को चालू करके motor को चालू कर देते हैं और स्विच को बंद करने पे हमारा motor ऑफ हो जाता है। अब यदि आपके घर में भी इस प्रकार का motor का connection किया गया है और उस connection के साथ में आप float switch का connection करना चाहती हो तो किस प्रकार से हम float switch का connection करेंगे उसी के बारे में इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि आखिर हम float switch का इस्तेमाल क्यों करते हैं। तो ये जो float switch है, इस float switch का इस्तेमाल करके हम हमारा जो घर का पानी का टैंक है उस टैंक के लेवल के अनुसार हम motor को चालू और बंद कर सकते हैं। इसी प्रकार से यदि आप चाहते हो कि आपके घर का जो underground tank है उस टैंक का भी पानी का लेवल कंट्रोल करना, तो उसके लिए आपको अलग से एक और float switch का इस्तेमाल करना पड़ेगा। यानी कि overhead tank के लिए हम एक float switch का इस्तेमाल करेंगे और underground tank के लिए भी एक float switch का इस्तेमाल करेंगे। अब यहाँ पे जो हमारे पास में दोनों float switch है, इस float switch को हम डायरेक्टली कैसे motor के साथ कनेक्ट करेंगे उसको समझ लेते हैं। तो यदि आपको float switch को motor के साथ कनेक्ट करना है तो आप हमेशा एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि जो आपका float switch है उस float switch के अंदर से जो पावर सप्लाई फ्लो होगा वो हमेशा न्यूट्रल पावर सप्लाई फ्लो होना चाहिए। फेज सप्लाई का पावर सप्लाई आप फ्लो मत करवाइएगा। यदि आप फेज सप्लाई का पावर सप्लाई फ्लो करवाओगे तो कोई दिक्कत तो है नहीं, लेकिन बाई चांस यदि आपका float switch पंचर हो जाता है तो उस कंडीशन में आपका जो पानी है उसमें हल्का सा करंट आ सकता है। तो हमेशा आप ये कोशिश करिए कि आपका जो float switch है उसके द्वारा आप न्यूट्रल पावर सप्लाई का कंट्रोलिंग करो। ओके, तो यहाँ पे जो motor है इस motor को चालू करने के लिए मैंने इस सॉकेट का इस्तेमाल किया हूँ। इस स्विच को यदि मैं चालू करूँ तो motor चालू हो जाएगा और इसको बंद करने पे motor मेरा ऑफ हो जाएगा। अब ये जो न्यूट्रल पावर सप्लाई वाली वायर है इसको मैं यहाँ से ओपन कर दूंगा और इसको ओपन करने के बाद जो मेरा float switch है इसका connection कर दूंगा। कैसे करते हैं चलिए समझ लेते हैं। तो मैंने इस सॉकेट को ओपन कर लिया। इस motor को चालू करने के लिए मैंने यहाँ पे टू पिन वाली सॉकेट का इस्तेमाल किया था। आपके घर में थ्री पिन वाली जो सॉकेट होती है उसका इस्तेमाल किया गया होगा। तो आपको यहाँ पे केवल ये देखना है कि जो आपका न्यूट्रल वाला पिन है वो पिन कौन सा है। जो भी आपका न्यूट्रल वाला पिन होगा उस पिन के साथ में जो वायर कनेक्ट होगा उस वायर को आपको रिमूव कर देना है। मैंने इस वायर को यहाँ से रिमूव कर दिया। अब ये जो वायर जहाँ पे कनेक्ट था उस पॉइंट पे आपको float switch का वायर लाके कनेक्ट करना है। कैसे कनेक्ट करेंगे एक बार समझ लेते हैं। तो ये जो float switch है इस float switch का जो केबल है इस केबल में आपको टोटल तीन वायर मिल जाएंगे। अब इन तीनों वायर का आपको आइडेंटिफिकेशन करना होता है कि किसमें आपको इनपुट पावर सप्लाई देना है और किसके द्वारा आपको आउटपुट पावर सप्लाई चाहिए। तो इसका आइडेंटिफिकेशन करने के लिए आप सिंपली क्या करिए, आपका जो मल्टीमीटर है इस मल्टीमीटर को आप कंटिन्यूटी पोजीशन पे लगा दीजिए। कंटिन्यूटी पोजीशन पे लगाने के बाद इस केबल का जो वायर है इस केबल के वायर में से किसी भी दो वायर के साथ आप प्रोब को कनेक्ट कर दीजिए।
अब कनेक्ट करने के बाद जो हमारा float switch है, इस float switch को हमें नीचे की तरफ और ऊपर की तरफ करके चेक करना है। अभी के टाइम पे कोई भी कंटिन्यूटी हमें नहीं मिल रहा है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे वायर को इंटरचेंज करूँगा। तो ये जो हमारा float switch है ये नीचे की तरफ है तो कंटिन्यूटी आ रही है, ऊपर की तरफ करने पे कंटिन्यूटी चली गई, नीचे की तरफ करने पे आ गया और ऊपर की तरफ करने पे बंद हो गया। अब यहाँ पे जो मेरा float switch है इसमें हम ये देख सकते हैं कि यदि मेरा float switch नीचे की तरफ रहता है तो उस कंडीशन में कंटिन्यूटी आएगा, यानी कि float switch के नीचे होने पे पावर सप्लाई आगे जाएगा और जैसे ही float switch ऊपर की तरफ चला जाएगा तो हमारा जो कंटिन्यूटी है यानी कि पावर सप्लाई है वो बंद हो जाएगी। और यहाँ पे हमें यही चाहिए कि जो हमारा float switch है, इस float switch को यदि हम overhead tank में लगा देते हैं तो उस कंडीशन में यदि हमारा overhead tank का पानी का लेवल कम होता है तो float switch इस प्रकार से रहेगा, नीचे की तरफ लटका रहता है। तो यदि float switch हमारा इस प्रकार से रहेगा तो उस कंडीशन में हमें इस motor को चालू करना है और जैसे ही float switch हमारा ऊपर की तरफ चला जाएगा तो हमारा motor बंद हो जाना चाहिए। तो हमें इस float switch का दो बार इस्तेमाल करना है, यानी कि हमें यहाँ पर ब्लू और येलो वायर का इस्तेमाल करना है। तो float switch का जो केबल है, इस केबल का जो ब्लू वायर है, इस वायर को ले जाके मैं क्या करता हूँ कि जिस पिन से हमने वायर को रिमूव किए थे motor वाली, उसी पिन के साथ इस वायर को हम कनेक्ट कर देंगे। यहाँ पर हमें ब्राउन वायर का इस्तेमाल नहीं करना है तो मैं इसको कट कर देता हूँ और कट करने के बाद मैं यहाँ पे इंसुलेशन टेप को लगा दूंगा। अब इस float switch का जो दूसरा वायर है इसको हम डायरेक्टली motor के साथ कनेक्ट कर देंगे। यदि आपको केवल एक float switch का connection करना है तो सिंपली आप क्या करिए, इस float switch को इनकमिंग पावर सप्लाई दे दीजिए और आउटपुट पावर सप्लाई जो मिलेगा उसको ले जाके motor के साथ कनेक्ट कर दीजिए। मैं यहाँ पे आपको थोड़ा सा टेम्पररी connection करके बताता हूँ, इसके बाद भी और चीज़ें मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो मैंने यहाँ पे इस वायर को इसके साथ कनेक्ट कर दिया। अब ये जो मेरे पास में स्विच बोर्ड है, इस स्विच बोर्ड के साथ मैं इस प्लग टॉप को कनेक्ट कर देता हूँ। अभी के टाइम पे मैंने टेम्पररी connection किया हूँ तो आप कभी भी ऐसे करके ट्राई मत करिएगा, ओके। तो यहाँ पे मैं स्विच को ऑन करता हूँ, अभी आप देख सकते हो motor ऑफ है। अब यदि मैं इस float switch को नीचे की तरफ करूंगा तो आप देखोगे motor चालू हो गया। float switch को ऊपर की तरफ करने पे motor ऑफ, यानी कि जो मैंने आपको connection बताया इस connection में यदि हमारा float switch ऊपर की तरफ रहेगा तो उस कंडीशन में motor ऑफ रहेगा और जैसे ही float switch नीचे की तरफ चला जाएगा, यानी कि पानी का टैंक यदि खाली हो जाता है तो उस समय हमारा motor चालू हो जाएगा। पानी का टैंक फुल होने पे motor ऑफ, पानी का टैंक खाली होने पे motor चालू, ओके। तो इतना चीज़ें आपने समझ लिए। अब इसके आगे क्या चीज़ें हैं एक बार समझिए। अब यदि आप ये चाहते हो कि जो आपका overhead tank है उसके साथ साथ जो underground tank है उसके वाटर लेवल को भी कंट्रोल किया जाए तो उसके लिए आपको अलग से एक और float switch का इस्तेमाल करना पड़ेगा।
अब ये जो दूसरा float switch है इसमें भी आपको टोटल तीन वायर मिल जाएगा और इन तीनों वायर का भी आपको आइडेंटिफिकेशन करना पड़ेगा। पिछला जो float switch था इसमें आप देखोगे यहाँ पे जो कलर दिया गया है वो येलो, ब्राउन और ब्लू दिया गया है, लेकिन इस वाले float switch में रेड, ब्लैक और ग्रीन वायर दिया गया है। तो इन दोनों float switch में कलर कोडिंग अलग-अलग है, इसलिए मैं हमेशा आपको टेस्टिंग करके बताता हूं कि किस प्रकार से आप टेस्टिंग करोगे और वायर का आइडेंटिफिकेशन करोगे। ओके, तो आपको सिंपली क्या करना है कि जो आपका दूसरा float switch है इसका भी वायर का आइडेंटिफिकेशन कर लीजिए। आइडेंटिफिकेशन करने के लिए मल्टीमीटर को आप कंटिन्यूटी पोजीशन पे लगा दीजिएगा। उसके बाद जो आपका वायर है उसके साथ प्रोब को कनेक्ट करके चेक कर लीजिएगा। जब हमारा float switch ऊपर की तरफ आएगा कंटिन्यूटी मिलना चाहिए। आप देख सकते हैं यहाँ पे कंटिन्यूटी आ रहा है। float switch को नीचे की तरफ करने पे ऑफ, float switch को ऊपर करने पे ऑन और नीचे करने पे ऑफ। यानी कि यदि मैं इस float switch को underground tank में लगा दूं तो उस कंडीशन में क्या होगा, जो हमारा underground tank है उस टैंक का यदि पानी फुल है तो उस कंडीशन में हमारा motor चालू होना चाहिए। लेकिन जैसे ही underground tank का पानी का लेवल कम हो जाता है तो उस कंडीशन में motor हमारा चालू नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पे हम ये समझते हैं कि इन दोनों float switch को हम किस प्रकार से कनेक्ट करेंगे। तो दोस्तों देखिए, आपको सिंपली क्या करना होगा कि जो आपका दोनों float switch है इन दोनों float switch को आप सीरीज में कनेक्ट कर दीजिए। यानी कि जो आपका overhead tank है उस टैंक का जो float switch होगा उसको आपको underground tank के float switch के साथ कनेक्ट करना है, वो भी सीरीज में। सीरीज में कनेक्शन कर दीजिए, पूरा काम हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ कि जो इस float switch का वायर है, यानी कि यहाँ पे जो मेरा दूसरा वायर है येलो वाली, इसको हम कनेक्ट करेंगे इस float switch के साथ में। तो जब मैंने वायर का आइडेंटिफिकेशन किया तो मुझे ये पता चला कि मुझे underground tank के लिए रेड वायर और ग्रीन वायर का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो मैं क्या करता हूँ, ग्रीन वायर को ले जाके ये जो यहाँ पे येलो वायर है इसके साथ कनेक्ट कर देता हूँ। यानी कि ये जो float switch है इससे पावर सप्लाई जाएगा यहाँ से और रिटर्न में आएगा इस वायर में, और यहाँ से चला जाएगा दूसरे वाले float switch में। अब यहाँ से जो रिटर्न में पावर सप्लाई आएगा रेड वायर में, इसको ले जाके हमें motor के साथ कनेक्ट करना है। यानी कि motor को चालू करने के लिए हम इस रेड वायर का इस्तेमाल करेंगे। तो इस वायर को ले जाके मैं motor का जो वायर है उसके साथ कनेक्ट कर देता हूँ। अब यहाँ पे जितना भी जॉइंट है इसमें मैं टेपिंग कर देता हूँ जिससे कि शॉर्ट सर्किट ना हो जाए। ओके, तो ये जो प्लग टॉप है इसको मैंने कनेक्ट कर दिया। अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ कि ये जो प्लग टॉप है इसको मैं पावर सॉकेट के साथ कनेक्ट कर देता हूँ। तो इस प्लग टॉप को मैंने सॉकेट के साथ कनेक्ट कर दिया। अब ये जो स्विच है इसको मैं चालू करता हूँ तो आप देखोगे motor ऑफ है। ये जो motor है इस motor को यदि हमें चालू करना है तो इसके लिए हमारे पास में दो कंडीशन है। पहला कंडीशन ये रहेगा कि जो हमारा underground tank है उसका पानी के लेवल फुल होना चाहिए। यदि underground tank में पानी फुल है तो उस कंडीशन में आपका जो float switch है ये ऊपर की साइड में रहेगा इस प्रकार से। इसके बाद जो overhead tank है उस टैंक का लेवल कम होना चाहिए, तभी जाके हमारा motor चालू होगा। overhead tank का यदि पानी का लेवल कम रहेगा तो हमारा float switch नीचे की तरफ रहेगा। नीचे की तरफ करते ही आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा motor चालू हो गया। यदि overhead tank का पानी का लेवल फुल होगा तो float switch ऊपर की तरफ चला जाएगा और motor हमारा ऑफ हो जाएगा।
overhead tank का पानी का लेवल कम होने पे motor चालू और पानी का लेवल फुल होने पे motor ऑफ। ठीक है, अब यहाँ पे यदि आपका overhead tank का पानी का लेवल कम है और motor चालू है और इस कंडीशन में यदि आपके underground tank का लेवल कम हो जाता है, यानी कि पानी खत्म हो जाती है, तो उस कंडीशन में भी आपका motor ऑफ हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं overhead tank का पानी का लेवल कम है, लेकिन underground tank का भी लेवल कम होने की वजह से motor हमारा बंद हो गया। अब जैसे ही underground tank का पानी का लेवल फुल होगा, आपका motor दोबारा चालू हो जाएगा, क्योंकि आपका जो overhead tank है उसका पानी का लेवल कम है। ओके, तो I hope कि आपको यहाँ पे पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कि हम किस प्रकार से हमारे घर का जो पानी का पंप है उस पंप को हम वाटर के लेवल के अनुसार चालू और बंद करेंगे। तो I hope कि दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।